हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक यह समें कुछ बचे हुए टॉपिक्स हैं उनको जल दिल दी कंप्रेट कर लेते हैं कि ऐसे कौन से टॉपिक्स हैं जो आपको हर हालत में आरो यारो के पढ़के जाना है और बहुत ज्यादा चांसे हैं कि आपको इन में से यह टॉपिक्स जो है आप चलो बत कर लेते हैं नेशनल पर्क जो भी मिन मिन इंपॉर्टन है मैंने आपको बताया है वो आपको पता होने चाहिए जैसे कि राजस्थान है तो राजस्थान का केवलादेव है या आपका उडिसा है तो उडिसा का देख लो कि यह वहां पर सिमली पाल है इसी तरी इससे करा पाऊगे महाराष्ट्रा में तो महाराष्ट्रा में देख लो कौन से इंपॉर्टन है मदप्रदेश में देख लो मदवृतिश को टाइगर स्टेट बोलते हैं तो वहां पर देख लो कौन से इंपॉर्टन है जो पूछी जा सकते हैं आपसे कब बने थे थोड़ जोतिबा फुले के बारे में तीन चैरे स्टेटमेंट आपको बिसिक पता होनी चाहिए कि अगर उन्होंने कोई और गटित किया था तो पता होना चाहिए या फिर इनकी कोई कर किताब है या यह बिसिकली किस चीज के लिए उन्होंने लगातर प्रियास किया जाती विरोदी वुए उन्होंने जो प्रियास किया तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए पूछाओ कोई अमेंडमेंट पंचाहिस रिलेटेट वो हमेशा ही इंपोर्टेंट होता है तो आपको अच्छे से पढ़ना है उसको उसके बाद में जो लीडबेंक की में LBS economy की यह बहुत important है इसमें देख लीजगा कि यह कवाई ती इसमें क्या सीम है क्या होता है इसके अलावा जो निउस्पेपर्स हैं और जो magazines है और उसका प्लेस और पॉब्लिकेशन यानि कि वह magazine या निउस्पेपर कहां से पब्लिश होता था जैसे माली जे बंगाल ग उसके बाद में जैसे दर्शने को दर्शन हो गए यानि कि जो philosophers हैं उनका जो उनकी जो philosophy थी वो तो आपको थोट फोड़ा idea होना चाहिए कि उससे कौन रिलेटर जैसे रामना जचार है तो उनकी विसिष्टा द्वैत है या कौन सी है या द्वैता द्वैत है तो वो किसकी ह द्वैत वाद किसकी है निंबार्प चार कौन थे मदवा चार कौन थे ये आपको पता होना चाहिए इसके बाद में पॉलिटी आर्टिकल्स बहुत important था पब्ली सर्विस कमिशन में आपको बताया ही था इसके बाद में अगर आगे आएंगे तो नीलम संजीवा रिडी नी तोड़ा idea होना चाहिए इसके बाद में जो योजना हैं और करिक्राम हैं उनका प्रारब वर्ष आपको यानिकी वो कभ स्टार्ट हुई आपको पता होना चाहिए major major नहीं लेकिन major major इसके बाद में नेचरल गैस के में इस युनिवर्स है इस अगर अभी हाल में कोई चुनी गई है तो आपको उसका पता होना चाहिए तो थोड़ा सा उसको भी देख लेना चाहिए उसके बाद में चाहिए पूस अगषटन का सदस्सिं नहीं था तो आपको पता होना चाहिए यासे हिंदुस्तान सोचलिस्ट एससेशन है तो वह आपको पता होना चाहिए अप उसके बाद में एचा सारे है यानि कि हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपबिकन एसोशेशन वो आपको पता होना चाहिए कि इसमें कौन एड हो गया था या कौन हड़ गया था किसने बनाया था कब बनाया था कहा बनाया था 1924 है की 1928 है कानपुर है कि लखना हुए इस तरीके से उसके बाद ने बहुत पूछा रहा था सकता है या जो बहुत पॉपलर इंसान है जिसको भारत रतमगरा पहले मिल चुका है यह जिसने थे बहुत कुछ बड़ा किया है बहुत बढ़ी कुछ ऑची से उसकी तो उसके बारे में पूच्छा रहा सकता है दो तीने स्टेटमेंट में करेंट अफियर्स में तो जब आप करेंट फिर पढ़ रहे हो तो उसमें चीज देखो कि जिसके बारे में आप पढ़ रहे हुआ ऐसी नॉर्मल कोई इंसान है जिसके डेथ हो गई है या उसने एक्चल में कुछ ऐसा किया है जो बहुत सबस्टें पहले यूपी डे यूपी डे कपने अजटा है पहलेयो गई यूपी डे कपने गया गया तो दो जब्रथारा मना गया था यूपी डे चॉपी जनवरी आपको पता होना चाहिए उसके बाद में आप देखोगे कि जैने चिली है तो चिली में कॉपर प्रोडूइसिंग पहली वाली आखरी वाली और इंडिया की रैंक यह तो आपको इसके बता होना चाहिए इसकी जो रिपोर्ट है वो अगर कही निकलती है कुछ है तो आपको थोड़ा-थोड़ा आइडिया होना चाहिए इसी तरीके से जो डेंगू फीवर है एनफलीज है इडीज है क्योलेक्स और एशियन टाइगर मॉस्कुटो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए यह तो डेंगू फीवर उसमें क्या सिम्टम होते हैं क्या उसके इंडिकेशन होते हैं किस तरीके का फीवर आता है क्या होता है किसकी वज़ए से होता है कि एडीज एजूप इसके बाद यूपी की वाड़ आप सेंचुरी जो भी थोड़ा थोड़ा आइडिया होना चाहिए और किसी का थोड़ा सा इयर भी देख लो जैसे मालोग चंबल है तो उसका थोड़ा सा देख लो कतानिया घाट कर रहे से पुछा गया था नैंटीन सेटीश तो इसी तरीक इसके बाद में जो चन्द परभाव वाली तो कुछ कुछ कम चेकम आपको याद होने चाहिए इसके बाद में जो शनी रहे उसके एट्मसफियर में कौन सी गैस है तो वह थोड़ा साब को पता होना चाहिए जो ग्रह गरा है उनके में गैस वेस कौन सी है उनका परसंटेश इसके बाद में आपको पहरे बता है तो आपको इन इनने सली सिलाइजिशन में लोथल मिलेगा यह साइट बहुत इंपॉर्टन ए ग्रेट बात जो है महान इस्तानागर वह आपका मोहन जोद्रों का बहुत इंपॉर्टन है लोथल से आपको गोदी बढ़ा देखने को मिल है तो यह जो साइट है यह बहुत इंपॉर्टन इनके बारे में आपको चार पांच फ्रेक्ट अगर रटने पढ़ें तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है इसके लाब काली बंगा मैंने आपको पहले वी उताया था थोड़ा थोड़ा कोट दीजीगा देख लीजेगा द इसके बाद में अगर बात करें तो आप देखिए मिनल्स में में मैं आपको पहले बिदायता है कि कोईला है आयरानोरिस इंपॉर्टेंट है उसके बाद में इस पास सयंत रहें यानिकि जो इस्टील के लिए जो प्लांट्स वगरा है उनकी लोकिशन आपको थोड़ा सब्सक्राम होंगे वस्माइब जो पतली ओ रही है उसकर mezh part 6 जो आपका हो रहा है उसकिया उसके लिए कोई में पूछने के ज़्यादा चांसे हैं तो इस तरीके से आपको कुछ-कुछ जो important days है वो पता होने चाहिए वैसे तो जो एक टी कर सकता है उसको तो almost सारे important days रट लेना चाहिए पढ़ लेना चाहिए क्योंकि यार इसमें क्या है कि देखो आपको पता है कि एक question आए गई आएगा 1.33 का सही करते हो आप सीदे सीदे आपको एक number मिलता है और confidence आता है exam में दो question की करीब आपको अक्सर देखने को मिल जाते हैं और जोन वाला जो है कि और जोन दे वह सोला सितंबर पता नहीं कितने साल से पुछा जा रहा है और पिछले साल तक यूवी पीसेस में रिपीट हुआ है तो इसलिए जितने भी important days होते हैं ट्राइ करो कि पढ़ लो अब इस तरीके के मत पढ़ना यार की world toilet दे पढ़ रहे हो 19 नौंबर या फिर टेलीजन दे पढ़ रहे हो 21 नौंबर अब मेरे को याद है चलो ठीक है लेकिन आप मत पढ़ना जो एकदम main main वाले हैं वो पढ़न इस तो आप चीडिंगे तरीके साथ होता है तो इस तरीके से मांटने ना पढ़े गा कि कॉन को साब जसे आपका तो आपका साथ 18 प्रेयर को होता है तो यह वो इंपोर्टेंट है वो पुछा भी किया था वो अभी पिशले साथ यूपी पुछा गया था तो इस तरीके से कुछ-कुछ आपको छाटने पड़ेंगे वही है कि जब कई बार पड़ो के तब समझ में आएगा कि यह चाहिए 22 मार्च है अर्थ डेय है अर्थ आवर है तो यह सब बनाते हैं थोड़ा थोड़ा एडिया होना चाहिए ना उसके बाद में कुछ-कुछ आपके जून में पड़ते हैं जैसे हैपटाइटेस वाला पड़ता है आपका 8 जुलाई को तो इस तरीके से आपको घरी दिन ले लो सिंबल्स अवया इंप्टेंट मुझे जाद है कि मिने कई वार पड़ा है कि क्या आता है क्या नहीं आता है तो वह कहीं भी अब जैसे इस बार इूपिए सी काया था पिपर यूइप मिल गई थी क्योंकि 7 अगस्को वहां पे मनाते हैं तो हाथ कर गा से पढ़ लो जिना के बारे में 15-20 फ्यक्ट जो में में इपॉटेंट है उसारे पढ़ लो और जो रवीना टैगो रहा है उनके बारे में भी 10-15 फ्यक्ट फ्रपर पढ़ लो कि इनको नोबल पुरुसकार कब मिला था इन्होंने अगर अपनी जो नाइटूट की उबाती है वह कब त्याग दीती किस वज़े से त्याग दीती और इनका क्या मानना था कपलों की जो बरवादी वगरा जो की गईती जो स्वधेशी अंदुल ने जो कपल अपले जलाए गयते विदेशी तो इन्होंने कह दिया था कि भाई यह निश्ट्रो बरवादी है कोई फायदा टॉपिक जोग्रफी बहुत इंप्टेंट पावर हाइड्यो जो होते हैं हाइड्यो पावर वह आपको तुछा पता चाहिए थर्मल पार प्लांट जो है वह भी तो इसके बाद में आपका एंश्यां टमडीवल में अगर आप देखो कि तुर चना रचनाकार मैंने आपको पढ़ लो अगर कोई इंटरनेशनल फेस्टिवाल हो रहा है बहुत जदा आपके डेली में देश की राज़ानी है तो वहां पे देख लो कि वह क्या है इसी तरीके से अगर आप देखो कि जिसे संगाई कॉर्परेशन और इसकी अगर कोई इवेंट अगरा इंडिया में चार-पांच फैक्ट देख लो कि यह क्या होता है कैसे क्या है उसके पॉलिटिकल पार्टी जो है उनका इर ऑफ इस्टेबलिश्मेंट देख लो अगर आपको उनका पता होगा कि यह कब इस्टेबलिश हुई है तो अगर उनको क्रोनोलोजी में लगाने को बोल दिया आप जैसे आम आदमी पार्टी यह वो भी निशनल पार्टी बन गई है तो इस तरीके से आपको चार-पांच प्रेक्ट मता होने चाहिए इसके बाद में स्टेट और बायोस्पेर रिजर्व मैं आपको पहले बताया था पता होना चाहिए इसके बाद में उडी ओपी यान लगने वाले जिले हैं इस तरह से याद करो जैसे आप मालो रहते हो गोंडा में तो यह देख लो कि भाई गोंडा की आसपास बॉर्डर किस-किस का है उस अपने गोंडा का याद करो और उन चार-पांच का याद कर लो मेरा मालो लखनव हुए तो मुझे ऐसा पता है कि हम यहाँ पर था जो भाई हैं उनका वहां पर इस तरीके से कोरेलेट करके याद करो कि यहाँ पर यह सपोर्ट है फोरेश्ट पर मैंने पहले हुद आया था अरिकल्चर का डिटा अरिकल्चर अट्टरों पहले बहुत जाता पूछा जाता था लेकिन आप उतना नहीं पूछ तो इनका पो मोटा मोटा पता होना चीए थोड़ा बहुत मोटे अनाश का देखलो कि यहां बहुत ज्यादा नहीं रटना एक तीन नंबर तक रखरे हो कि पहले नंबर कॉन से इस ट्रेट यह तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा आपको याद तो आपको थोड़ा बहुत भी आईडिया है तो आप वहां पे अलिमिनेट कर ले जाओगे तो उस तरह से पढ़ लो क्योंकि आप सब्सक्राइब करने देशा थे सब्सक्राइब करना इसा perspectives उत इसाओगे आ एंप पासक केढ़ि है रदी महोंगे पक Takes तो देखो यहां पर नासा है दो जार इकिस का यह बाइस के पीपर उठाओगे आप देखोगे नासा में जो इस पेस में सबसे लंबी यात्रा करने का रिकॉर्ट किसने बनाया था यह कुछा गया था यानिकि नासा जो है वो कीवर्ड ही इंपॉटेंट है अब आप जब इस नहीं है कि तुम European Space Agency पढ़ रहे हो जापान की Space Agency उसका भी तुम पढ़ रहे हो नहीं सबसे पहले नासा को पढ़ो अपनी कंटी का पढ़ो और युए से का पढ़ो क्योंकि नासा सबसे जादा बड़ी बड़ी चीज़ें कुछ ना कुछ करती रहती है कुछ ना कुछ एड ज़से सममिदान है सममिदान में जो प्रहों प्रहभ वाद है है जैसे कि केस उनका यह और उन्होंने क्या ज़िपन पास कीती है आपको पता होना चाहिए ज़्वारी के सम चाह ऑफ जिल दिन बताते हैं अब आप को काफी आडिया लग गया है तो डेटेल की इतनी शुरहत जल्दी बता हूं ठीक है उसके बाद में देखो जैसे कि जल जीवन मिशन है अब आप देखो कैसे पेपर को अनलाइज परते हैं देखो जैसे जल जीवन मिशन है यह यह जना पूछी गई थी आपसे क्वेशन पेपर पुछा गया था कि किस बजट में घुशित की गई ती पिछले अधार यह कोईशन तो यूपी में आया था यूपी पीसे में इस बार उन्होंने जल जीवन मिशन एक ऑप्शन में दे रखा था कि उसको कितना बजट एलोकेशन किया गया क्या किया क्योंकि जल जीवन मिशन जो कीवर्ड है वही इंपॉर्टन है आप आरो यह को चीज़ को आपको समझना पड़ेगा यह बात आपको तब समझ में आती है जब आपका एक दो अनलाइज करना सीखो उसके बाद में जैसे ड्रक्स वगरा है तो ड्रक्स के टाइप वगरा देख लो कि भाई ऐसी कौन सी ड्रक्स होती है जिसमें त्वासा सलफर वगरा होता यूए डीप ने की तो आपको पता होना चाहिए इस तूब वगरा मैंने आपको पहले भी बताये इसके लबाब जैसे इंजन वगरा है जैसे पेट्रोल है डीजल है तो इसमें जो कार्गुलेटर इंजन वगरा है तो उन से किस टाइप का वी स्मोग वगरा निकलता है उस गोल वारा जो लड़की थी उसने सरेंडर कर दिया था कह दिया था हम खेले हो लेंगे नी तो उसको गोल बिल गया था सिंदू को बना वो सिल्वर जीती है तो कभी भी जैसे आप्शन में आये तुमको नहीं आदे नहीं आदे माल लो जैसे कहते है ना लो तुक्का कैसे मा हो उसमें तुमको चांसे ज्यादा है आपके कि आपको सही हो जाएगा तो इस तरह से पीव सिंदू के बारे में कोई भी फेक्ट है पढ़ लो उसने कोई भी इवेंट अगर खेली है उसमें आगर वो उपर तक गई है वो जाती है वो जाती है वो जीट जाएगी बहुत का रिचे में अगर बात करों कि ही जीट बहुत कर लुकेशन कर नाम इसमें में अजिए कर दो भाई इसको फ़रांथ जो गए वो उसकी लोकेशन में अगरा देख लो भई कि उसका आप ऑसको सिबॉर्डिंग स्टेट है अग और पवे इघ्जेक्लिर याया तक क्या हुआ प वहाँ पर बहुत बड़ी इंप्टेंट बिल्दिंग तो नहीं थी जिसका नुकसान हुआ अबूकम्प में यह थोड़ा-फ़ड़ाइडिया होना चाहिए इसके बाद में जैसे बैक्टीरियल डीसीजिज होती है वायरल डीसीजिज होती है थोड़ा-फ़ड़ाइडिया हो कौन से होते हैं कभी उसमें कुछ और देख लेगा कि इसमें इंडिया की रैंकिंग क्या है तो आपको एश्डिया के बारे में पता होना चाहिए सबसे अच्छा हुमन डेप्रिमेंट कहां पर है सबसे जादा वह भी आपको थोड़ा-थोड़ा आइडिया होना चाहिए उ अच्छे से पढ़ना है जैसे प्रोजेक्ट टाइगर हो गया प्रोजेक्ट टैलिफेंट हो गया कहते से पता होना चाहिए इन्वारुमेंट में जैसे अच्छाव परियावरान सरचन वाला एंवारुमेंट प्रटक्शन एपीसी 12186 या फिर आप करो जो इस भार आया था जल पृद्धुरत रुटाम वाला या फिर आप वाई पृद्धुटर रुटाम वाला बात करो इसके लावफ बात करो जो आपका एक डोस के पहले के भी हैं तो वह भी आपको थोड़ थोड़ आइडिया होना चाहिए कि भाई वो किस साल में आए हैं इसके बाल में अगर आप देखोगे तो हैं वहाँ हैं वहाँ पर क्या व्कम भुकम पाने के चांसे नहीं औक यह सब बेसिक चीजए हैं आप को आयडिया होना चाहिए इसके अलावा इस प्रोसाही scree किया रहा है तो आपको थुदा सा आईडिया होना चाहिए उसके बारे में इसके बारे में इसके अलबा आप अगर आप देखेंगे तो एकॉनमी में जैसे बहुत बड़ी बड़े कोई वियक्ति इनी से आप अमरते सेने ने अच्छा से यूग दान दिया है भरत्य रसता थो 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 आपको आपको आइदिया होना चाहिए कि हां भाई क्या है उन्होंने क्या the altroially minimum आपको आड़ा होना चाहिए व्लु एचो वर्ल्ड हेल्थ और्गनाजेशन अगर किसी बीमारी मेरी के बारे में कोई अगर एडवाईजरी जारी कर रहा है बहुत बड़ी और उसका एकदम देश विदेश पर अशर पड़ रहा है भारत के बारे में उसने डिलु एको ने को प्रतिशात है सबस्यादा वह एड़कों का सबस्यादा जो पढ़ाई का सिस्टम कहां पर बैटर है तो इस सब थोड़ा एडिया होना चाहिए कि हाँ आप देखोगे अगर पिछले पीसस के यह पीजा से रिलेटिड दो क्वेस्टन देखने को मिलेंगे कभी यह पुछ लेगा कि बाई कौन सा ऐसा यह एरपोर्ट है जो पूरा का पूरा सॉलर एनर्जी ते चलाया जा रहा है कभी कुछ लेगा कि बाई स्वलर प्रांट कहां इस तरह से कि देव समाज है प्रतना समाज है या आपकी सनातम धर्म रच्णी सभा है भारत धर्म महामंडल है इस तरीके से जो भी आपकी हां अब जैसे लोग करेंट में आप देखोगे बहुत आएसे चीजें करेंट इसमें यह ऊता है कि पहला पारट्राइन पहली ट्रीं पहली यहां पर बंद्य भरत एक्सप्रेस तो देश में पहला कुछ भी हो वह हमेशा से इंपॉर्टन रहता है तो उसको थोज़ा सा काय हो गया यह बहुत इंपोर्टेंट है कभी अगर दो तीन रामसर साइट वगरा है उनको वो कर दिया जाए चिनित वगरा कर दिया जाए अधिसुजित कि तुरंत उसको काईदे से पढ़ लो वेट लेंड वगरा है देख लो कि आपकी यूबी में कितनी है गुजरात में कितन होई है इस तरीके से उसके बाद में जो बायो मास सोर्स थोड़ा थोड़ा पता होना चाहिए कि बाई कौन कौन से सोर्स ने जो कि बायो मास को कराते हैं इसके अमीर खुसरो है अब्दुर्जाक है शिया बुद्दीन अलंगरी है इनके बार में चार-चार पांट पर ही यह किस चीज के लिए फटा होना चाहिए है जैसे रही है यह बोड़ तक तरह दिये तो इसका की ने सब Jagd इसके पागर आगे देखो गह आपको वही सारी चीज़े मिलेंगे कि जैसे अकबर है तो अकबर के टाम पे बहर उल असमार नाम से रास्तरंगडी का अनुवाद किस ने किया आप देखो हर बार एक क्वेशन इस तरीके का आता है मेडिवलेश्टी में कि कोई एक बुक दी गई होगी उसका फारसी में या उसमें बगरा पूछा होगा तो आपको थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए इसके लबाद जो भीमसें कायस ने इक पहुत इंपॉटेंट टॉपिक है इन से भी कभी पूछा रहा सकता है तो थोड़ा से इनके बारे में आप देख लीजेगा मुगलकाल में टर्मलोजी वगरा है जैसे दहे का मतलब क्या होता थोड़ा सा आपको आइडिया होना चाहिए बाकि मल् styles project प्रोजजक्स वगरा हैं थोड़ा सा आप देख लीजे कि इसमें क्या है प्या नहीं है फिरो स थोड़ा थोड़ा आपको आइडिया इन सबका होना चाहिए इसके बाद आप आगे आओ कोई टिपपड़ी की है कि सीवियर ने आईवर जैनिम्स ने है या गिनेंविल उस्टेन ने वो रटलो काईदे से दिख लो कि भाई क्या इसका अंसर होगा क्या होगा उसके बाद में जैसे एक्सप्रेस वे है अब वो एक्सप्रेस वे चाहें आपका ये बुंदेलखंड वाला एक्सप्रेस वे हो या कोई और कोई और कोई और बनना है जैसे अगर ये आपका अगंगा एक्सप्रेस वे है जो मेरट से लेके प्रियागरास तगाएगा तो वो गुजट हो थीवोट प्हीं UCLA कि पह और किया है कि इसपर्पी itself उप पसकर सब्सक्राइब और किद धूज से कि 10 प्की फायदा होगा ऑज आद将ी इसे prendre मिलती है थोड़ा सा पता होना चाहिए यह जैसे कुछ-कुछ टर्म होते हैं जैसे मुकदम है सरखेल है बरीद है सदका है इन सब टम्स का मीनिंग आपको मालू होना चाहिए अब जैसे एक क्वेशन आया था कि 2015 में स्कीम कौण सी स्टार्ट नहीं होई चार स्कीम देती और यह पुष्ट लिए था कि 2015 में कौण सी स्टार्ट नहीं हो इपनजान की तरह थैखा हुई तो उनकी कौन कौन सी है इसके बार में आप देखोगे जैसे पॉलिटी में आओगे तो देखोगे जीरो आवर होता है तो शूर निकाल आपको पता होना चाहिए कि भाई क्या होता है बाकी जैसे प्लाणिंग लानिंग है प्लाणिंग कमीशन है नीटी आयोग है नेशनल हाई कोट है सुप्रीम कोट है तो इसमें अभी लेक नियाले कौन सा होता है क्यूं होता है क्या मतलब होता है इसका थोड़ा थोड़ा आपको आइडिया होना चाहिए आप जैसे लाड करजन है बहुत इंपॉर्टन था वो मिंटो है डफरिन है इर्विन है मैंने आपको प फास बात है मैंने आपको पहले बी बताया है वाइरस के बारे में हैं थोड़ा आ एकुछन एक वीज़ को यज़ा है थो ठीखके रहा निकलता है तो मार्न वर्च में जो भी आपका यह बजज वेजट आता है ऊको इस ठीछलो कुछ चीज़ो PRACES है या उसमें कौन सी ओजनाओं पर कितना पैसा लग रहा है तो यह सब बेसिक चीज़ें आपको आइडिया होना चाहिए इसी तरह से यूपी में देख लो उसके लावा कुछ थोड़ा थोड़ा तो कम से का मालूमी हो बाकि पॉक्सो एट है तो इसमें क्या प्रोविजन्स है कब आया था दो जर बारा में आया था कि दो ज़र चौदा थोड़ा एडिया होना चाहिए बाकि जो 15 फैनेंस कमीशन है उसकी रिपोर्ट है थोड़ा तो उसमें देख लो य जो भी इसमें से important topics हैं धीरे-धीरे-धीरे-धीरे मैं उसको कराता चलूँगा तो आप लगाता रहा भी यह जब तक आपका एक्जाम होगा आप से लेके तीन-चार मैने तक तो रोज एक वीडियो दो वीडियो एक दो वीडियो छोटा-छोटा-छोटा 5-6 मिनिट का रख सब्सक्राइब कर लिए ना मन करें ना मन करें कोई बात नहीं वीडियो कैसा लगा बताया करो, अच्छा लगे तो बताओ, बुरा लगे तो बताओ, अगर खराब भी लगेगा तो बताओ, तो उससे क्याएगी, मैं अगर इंप्रूव कर सकूँगा, तो उसमें इंप्रूव करूँगा, बबाए, टेक केर, ठेंक्स पर वाचिंग